उस्ताद आपत में पड़ी है जान उस्ताद उसके हाथ में तलवार है तलवार का मुकबला पाइप से अरे वाह आप तो हीरो हो हीरो मैं नहीं गलाइको पाइप है अरे बॉस का कॉल हेलो आज का हेडलाइन क्या है आज का हेडलाइन तो गलाइको पाइप है सर गलाइको पाइप हम चुकाते हैं एक एक पूंद की किमत चत्रा में तीसरे लहर के मद्दे नजर लगतार बढ़ते कुरोना संक्रमन के बीच प्रसासन भी पूरी तर से सक्त नजर आ रहा है। और सिमरिया के SDPO असोग प्रियदर सी दलबल के साथ नक्सल प्रभावीत कुंदा प्रखंद मुख्याले पहुँच कर चौक्चा रहों पर लोगों से मास्क का उप्योग करते हुए सोसल डिस्टेंसिंग का पालंग करने की अपिल की है। इसके साथ ही जानमाल की सुरच्छा को लेकर कोरोना का दोनों डोज लेने के लिए भी जागरूप किया है। मौके पर अधिकारियों ने दुकांदारों को भी कोरोना गाइडलाइन के सकती क्या अनुपालन करने की भी नसिहत दी है। प्रोपर वे में पहनने का हो चाहे भैक्षीन के लिए खास करके हम लोग अपील कर रहे हैं कि हमारा जीला अभी भी पीछे चल रहा है वैक्सिनेशन के मामले में। सरकार जार्खन सरकार चीफ सेक्रेटरी सर बार बार इसके परती हम लोगों को हंडेट पर्सेंट वैक्सिनेशन इस मेहने के अंतक कराने का लक्ष पराप्थ हुआ है। बैंक में भी हमने गिया बैंक में खास करके असपश्ट निर्देश दिया है साखा प्रबंदत को कि जो भी वेक्ति अगर बिना भैक्सिन के आते हैं तो उनके साथ आप लेन दिन ना करें सोसल डिस्टेंसिंग का पालन कराएं मास्क का हंडेट पर्शन अनुपालन कराएं इसके साथ ही अधिकारियों ने बैंक की साखाओं का निर्देशन किया जहां सरकारी निर्देशों का आनुपालन नहीं होता हुआ देख गुस्टाएं साखा प्रबंदत को जम कर लतार लगाई है और अपने आदतों से बाज आने की चितावनी दी है बगैर मास्क और डब प्रबंदन के नियमों के खिलाफ दुकानदारों और बैंक करमचारियों के खिलाफ करवाई की जाएगी मुखर संबात के लिए बिचत्रा से ब्यूरो रिपोर्ट जब दूरती है आस जब धकती है सास जब रूरते हैं अपने मुमोरता है जवाना जब अंगलाई लेता है संकल्प फिर बनती है कहानी बनते हैं अनमित निसां देखे मेरे साथ संघर्ष की दास्तां